हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube चैनल Rohini classes में। तो आज हम क्लास एट्थ की पॉलिटिकल साइंस का CHAPTER-8 पढ़ रहे हैं। तो इसका नाम है ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका। ठीक है, तो ग्रामीण क्षेत्र में आजीविका कैसे चलती है। तो देखिए, पहले पार्ट में हमने जो है जीवन में मौजूद अनेक तरह की विविधताओं पर नज़र डाली है और हमने ये भी देखा है कि अलग-अलग क्षेत्रों में रहने से वहाँ के लोगों के काम धंधे पर कैसे असर पड़ता है और वहाँ पर जाने वाले पेड़ पौधे, वहाँ पर फसलें, है ना, दूसरी चीज़ें किस तरह के लिए उनके लिए जो है वो महत्वपूर्ण हैं। और अब हम इस पार्ट में देखेंगे कि गांव के लोग जो है किन विभिन्न तरीकों से अपनी आजीविका चलाते हैं। और पहले दो पाठों में जो है यहाँ भी हम जो है इसकी पड़ताल करेंगे कि क्या लोगों के पास आजीविका चलाने के समान अवसर उपलब्ध हैं या नहीं, और उनके जीवन की परिस्थितियाँ एक दूसरे से कितनी मिलती जुलती हैं और वे किन समस्याओं का सामना करते हैं, इसे भी हम इस चैप्टर में देखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के प्रारंभ करते हैं। तो देखिए, आपको ये फिगर आउट हो रहा होगा, ध्यान से देख लीजिए आप इसे। ठीक है, तो इस फिगर में आपको क्या-क्या दिख रहा है। ठीक है, दीवार बनाते हुए लोग दिख रहे हैं, और क्या हो रहे हैं, मछली पकड़ रहे हैं कुछ लोग, कुछ लोग फूल तोड़ रहे हैं, कुछ लोग दुकानदारी कर रहे हैं और कुछ लोग खेत पे काम कर रहे हैं। तो देखिए, क्वेश्चन ये है कि खेती से जुड़े कामों को अलग कीजिए और जो काम खेती से जुड़े हुए नहीं हैं उनकी सूची बनाइए। तो देखिए, खेती से जुड़े काम क्या है कि खेतों में काम करने वाले किसान, है ना, और क्या कि फल व सब्जियां तोड़ने वाले लोग हैं इस चित्र में। नेक्स्ट है कि जो खेती से जुड़े हुए नहीं हैं, तो देखिए जो रेहड़ी चलाना, दीवार बनाना, मछली पकड़ना, तो ये तो खेती से जुड़ा हुआ काम नहीं है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपने ग्रामीण क्षेत्र में लोगों को कई तरह के काम करते हुए देखा है, उनमें से जो है कुछ को बताइए। तो ये तो चित्र बना के छात्रों को कहा गया है, तो ये हमारे काम की चीज़ नहीं है। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, कलपट्टू गांव, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन तो यहीं से बन जाएगा, कलपट्टू कहाँ है? तो ये कहाँ है? तमिलनाडु में। तो तमिलनाडु में समुद्र तट के पास एक गांव है कलपट्टू। तो यहाँ लोग कई तरह के काम करते हैं और दूसरे गांवों की तरह यहाँ भी खेती के अलावा कई तरह के काम होते हैं। जैसे देख लीजिए, टोकरी बनाना हुआ, बर्तन, घड़े, ईंट, बैलगाड़ी इत्यादि बनाना। तो कलपट्टू में कुछ लोग नर्स, शिक्षक, धोबी, बुनकर, नाई, साइकिल ठीक करने वाले और लोहार के रूप में अपनी सेवाएं देते हैं। और यहाँ कुछ दुकानदार एवं व्यापारी भी हैं। जो कि मुख्य गली है वह बाजार की तरह दिखती है और उसमें आपको तरह-तरह की कई छोटी दुकानें दिखेंगी, जैसे चाय, सब्जी, कपड़े की दुकान तथा दो दुकानें जो हैं बीज और खाद की, और चार दुकानें चाय की, और जहां टिफ़िन भी मिलता है। तो यहाँ जो है टिफ़िन का मतलब है खाने पीने की हल्की फुल्की चीज़ें, जैसे सुबह इडली डोसा व उपमा मिलता है।
और शाम के नाश्ते में वड़ा, बौड़ा और मसूर पाक, मैसूर पाक मिलता है, ठीक है। और चाय की दुकानों के पास एक कोने में एक लोहार का परिवार रहता है और उसके घर में ही लोहे की चीज़ें बनाने का काम होता है और बगल में साइकिल की मरम्मत की एक दुकान है, वहाँ साइकिल किराए पर भी मिलती है। और गांव में दो परिवार कपड़े धोकर अपनी आजीविका चलाते हैं और कुछ लोगों के पास शहर में जाकर मकान बनाने और लॉरी चलाने का काम जो है करते हैं। तो गांव जो है वो छोटी छोटी पहाड़ियों से घिरा हुआ है। सिंचित जमीन पर मुख्यतः किसकी खेती होती है? धान की खेती होती है और ज़्यादातर परिवार खेती के द्वारा अपनी आजीविका कमाते हैं। तो यहाँ काम और जो है यहाँ सॉरी यहाँ पे आम और नारियल की काफ़ी बाग हैं। कपास, गन्ना और केला भी उगाया जाता है। तो आइए कुछ लोगों से मिलें जो कलपट्टू के खेतों में काम करते हैं और देखें कि हम उनकी आजीविका के बारे में क्या सीख सकते हैं। तो देखिए तुलसी, तो यहाँ हम जो है यहाँ सब यहाँ जो है रामलिंगम की ज़मीन पर काम करते हैं और उसके परिवार के पास कलपट्टू में 20 एकड़ धान की खेत है। और शादी से पहले भी मैं मायके में धान के खेतों में ही मजदूरी करती थी। यहाँ मैं सुबह साढ़े आठ से शाम साढ़े चार बजे तक काम करती हूँ और रामलिंगम की पत्नी जो है करुथम्मा काम की निगरानी करती है। तो साल में कुछ ही मौके ऐसे होते हैं जब मुझे नियमित रूप से मजदूरी मिलती है और यह उन मौक़ों में से एक है। मैं धान रोप रही हूँ। जब धान की फसल थोड़ी बढ़ जाएगी तो रामलिंगम हमें निराई के लिए और बाद में कटाई के लिए बुलाएंगे। और जब मैं कम उम्र की थी तो निराई कटाई का काम आसानी से कर लेती थी, लेकिन अब जैसे जैसे उम्र हो रही है तो मुझे झुककर काम करने और देर तक पानी में पैर डुबोए रखने में तकलीफ़ होती है। तो रामलिंगम एक दिन का चालीस रुपया मजदूरी देता है। मेरे गांव में मजदूरी के रेट से यह थोड़ा कम है, फिर भी मैं मजदूरी के लिए यहीं आती हूँ। रामलिंगम पर मुझे भरोसा है कि काम होने पर वह मुझे बुलाएगा। बाकी लोगों की तरह वह आसपास जो है आस पड़ोस के गांवों में सस्ते मजदूर ढूंढने नहीं जाता। तो देखिए मेरा पति रमन भी जो है एक मजदूर है। हमारे पास कोई ज़मीन नहीं है। साल के इन महीनों में वह खेतों में कीड़ों की दवाई छिड़कता है और जब खेतों में कोई काम नहीं मिलता तो उसे पास की खान से पत्थर या नदी से बालू ढोने का काम मिल जाता है और ये पत्थर और बालू पास के शहरों में मकान बनाने के लिए ट्रक से ले जाए जाते हैं। और खेत में काम करने के अलावा मैं घर का सारा काम करती हूँ। मैं घर में सबके लिए खाना बनाती हूँ, कपड़े धोती हूँ और साफ़ सफाई करती हूँ। दूसरी औरतों के साथ जाकर जंगल से लकड़ी भी लाती हूँ। गांव से करीब एक किलोमीटर दूर बोरवेल है, जहाँ से पानी लेकर आती हूँ। मेरा पति घर का सामान जैसे साग सब्जी खरीदने में मेरी मदद करता है। तो देखिए ये जो है ये साइकिल चलती रहती है। देखिए जो है कब कब वो खाली ये साइकिल में देखिए क्या होता है कि ये जो नवंबर से दिसंबर का समय होता है वो कटाई का होता है, अक्टूबर सितंबर का समय निराई का होता है, जुलाई अगस्त का रोपाई का होता है और मई जून जो है वो बीड़ा बनाने का होता है और जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल ये टाइम जो होता है ये खाली रहते हैं। अब क्वेश्चन ये है कि क्या तुलसी को साल भर कमाई के मौके मिलते हैं? तो देखिए इसमें फिगर आउट में भी हमने देखा कि साल भर मौके नहीं मिलते हैं। तो देखिए वर्ष में के कुछ महीने जैसे जून, अगस्त, सितंबर और नवंबर में ही काम मिलता है, साल के बाकी महीनों में उसे काम नहीं मिलता। तो देखिए हम हमारी जो है दो बेटियाँ हमारे जीवन की खुशी हैं, दोनों ही स्कूल जाती हैं। पिछले साल एक बेटी बीमार पड़ गई थी, उसे शहर के अस्पताल ले जाना पड़ा। हमने उसके इलाज के लिए रामलिंगम से उधार लिया था और उस उधार को चुकाने के लिए हमें अपनी गाय बेचनी पड़ी। तो देखिए पहला क्वेश्चन ये है कि तुलसी के काम का विवरण दीजिए, यह रमन के काम से कैसे अलग है? तो देखिए तुलसी का काम जो है, तुलसी को नियमित रूप से काम नहीं मिलता है, वर्ष के कुछ ही महीने काम मिल पाते हैं। तुलसी धान की रोपाई का काम करती है और धान की फसल जो है थोड़ी बढ़ जाने पर निराई का काम करती है और फसल पक जाने पर कटाई का काम करती है। और खेत में काम करने के अलावा वह घर का भी सारा काम करती है, जंगल से लकड़ी लाती है, एक किलोमीटर दूर से पानी भर कर लाती है। और रमन का काम जो है, रमन एक मजदूर है, ठीक है, वह खेतों में दवाई छिड़कने का काम करता है और जब खेतों में काम नहीं मिलता तो वो पास की खान से पत्थर तथा नदी से बालू ढोने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि तुलसी को अपने काम के लिए बहुत कम पैसा मिलता है, आपकी समझ में खेतों में काम करने वाले मजदूरों को कम पैसे पर काम क्यों करना पड़ता है? तो देखिए ये बात हो गई कि तुलसी के पास पूरे वर्ष काम नहीं होता और उसे काम की तलाश होती है, इसीलिए वह कम मजदूरी पर भी काम करने के लिए तैयार हो जाती है। तो तुलसी की तरह अन्य ऐसे खेतीहर मजदूर हैं जिनकी यह स्थिति बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि अगर तुम तुलसी के पास जो है खेती की ज़मीन होती, अगर तुलसी के पास खेती की ज़मीन होती तो उसकी कमाई यानी आजीविका के तरीके कैसे होते? तो देखिए यदि तुलसी के पास खेती की ज़मीन होती तो वह दूसरे के खेत में काम क्यों करती? तो कम मजदूरी पे काम नहीं करती बल्कि अपने खेत में काम करती। वह फसल की बुवाई, निराई, कटाई समय पर अपनी जो है मदद के लिए अन्य मजदूरों को काम जो है उपलब्ध कराती। तो तुलसी के पति को दूसरे के खेतों में मजदूरी नहीं करनी होती। तो देखिए जैसा कि आपने तुलसी के बारे में पढ़ा, तुलसी को कहानी में पढ़ा कि ग्रामीण इलाकों में गरीब परिवारों का बहुत सारा समय जो है पानी और जलावन की लकड़ी लाने एवं जानवरों को चराने में बीतता है और इन कामों से कोई पैसा नहीं मिलता, लेकिन गरीब परिवारों में ये काम बहुत महत्वपूर्ण हो जाते हैं। वे जो है वो मजदूरी से थोड़ा पैसा कमाते हैं और उससे गुजारा नहीं होता। घर चलाने के लिए और ज़िंदगी बसर करने के लिए इन कामों को करना पड़ता है।
तो देखिए, हमारे देश में ग्रामीण परिवारों में से करीब 40 प्रतिशत खेतीहर मजदूर हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हमारे देश में जो ग्रामीण परिवारों में कम से कम जो है करीबन 40 प्रतिशत खेतीहर मजदूर हैं। कुछ के पास ज़मीन के छोटे छोटे टुकड़े हैं, बाकी तुलसी की तरह भूमिहीन है। और कई बार जब पूरे साल उन्हें काम नहीं मिल पाता तो मजबूरन काम की खोज में उन्हें दूर दराज के इलाकों में जाना पड़ता है। और इस तरह का पलायन जो है कुछ विशेष मौसमों में ही होता है। तो तुलसी के बारे में तो हमने देख लिया, अब हम बात करेंगे शेखर के बारे में, इनका जीवन यापन कैसा है। तो देखिए, हमें यह धान जो है अपने घर ले जा, लेकर जाना है। मेरे परिवार ने अभी अभी फसलों की कटाई पूरी की है। हमारे पास बस दो एकड़ ज़मीन है। हम अपने खेत का सारा काम खुद ही कर लेते हैं और मैं जो है कई बार कटाई के समय दूसरे छोटे किसानों की मदद ले लेता हूँ और बदले में उनके खेत में कटाई करवा देता हूँ। तो व्यापारी मुझे उधार पर बीज और खाद देता है। इसे चुकाने के लिए मुझे थोड़े कम दामों पर उसे धान बेचना पड़ता है और अगर बाज़ार में बेचूँ तो ज़्यादा पैसे मिल जाएँगे, लेकिन मुझे उधार भी तो चुकाना है। व्यापारी ने किसानों को याद दिलाने के लिए अपना एजेंट भेजा है कि जिन किसानों ने उधार लिया है वे उसी को अपना धान बेचें और मुझे अपने खेत से साठ बोरी धान मिलेगा और इसमें से कुछ से जो है मैं अपना उधार चुका दूँगा और बाकी जो है घर में लग जाएगा। लेकिन मेरे हिस्से में जो आता है वह सिर्फ आठ महीने तक ही चल पाता है, इसलिए मुझे और पैसा कमाने की ज़रूरत पड़ती है। इसके लिए मैं रामलिंगम की चावल की मिल में काम करता हूँ। वहाँ मैं पड़ोसी गाँव के किसानों से धान इकट्ठा करने में उनकी मदद करता हूँ। हमारे पास एक संकर जो है गाय भी है, उसका दूध हम यहीं से सहकारी समिति में बेच देते हैं और इससे रोज़ के खर्चों के लिए थोड़ा और पैसा मिल जाता है। तो देखिए, क्वेश्चन है कि शेखर का परिवार क्या काम करता है। आपके विचार से शेखर दूसरे मजदूरों को अपने खेत में काम करने के लिए क्यों नहीं लगाता? तो देखिए, शेखर के पास दो एकड़ ज़मीन है। वह अपने खेत का सारा काम खुद ही अपने परिवार के साथ मिलके कर लेता है और कई बार कटाई के समय दूसरे छोटे किसानों की मदद भी ले लेता है और वह भी बदले में उनके खेतों में कटाई जो है करवा देता है। इसीलिए शेखर अपने खेत में काम करने के लिए मजदूर नहीं लगाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शेखर जो है शहर के बाजार में अपना धान क्यों नहीं बेच पाता? तो देखिए, जैसे कि मैंने बताया था कि शेखर जो है बीज और खाद व्यापारी से उधार में खरीदता है और इसी उधार को चुकाने के लिए वह अपना धान जो है व्यापारी को कम दाम में उसे बेचना पड़ता है और इसीलिए शेखर अपना धान जो है बाजार में नहीं बेच पाता है।
तो अब बात करते हैं कि देखिए शेखर और तुलसी के जीवन में क्या समानताएं हैं और क्या अंतर है। तो देखिए शेखर और तुलसी के जीवन, देखिए मान लीजिए ज़मीन की बात करें तो देखो शेखर के पास जो है अपनी ज़मीन है, वह अपने खेतों पर काम करता है, लेकिन तुलसी के पास क्या ज़मीन थी? नहीं थी। वह जो है रामलिंगम के खेतों में काम करती थी। बात आई उधार की, तो देखिए शेखर को खाद और बीज के लिए व्यापारी से उधार लेना होता था और उधार चुकाने के लिए उसे कम कीमत पर व्यापारी को धान बेचना होता था, जबकि तुलसी को जो है बेटी की बीमारी के लिए रामलिंगम से उधार लेना पड़ा, जिसको चुकाने के लिए उसने अपनी गाय बेच दी थी। आगे बढ़ते हैं, देखिए कर्ज लेने पर, जैसा कि आपने ऊपर पढ़ा कि कई बार शेखर जैसे किसान ज़रूरी चीज़ों को खरीदने के लिए पैसा कर्ज लेते हैं, तो अक्सर ये पैसा बीज, खाद और कीटनाशक खरीदने के लिए साहूकार से कर्ज लिया जाता है। और अगर बीज अच्छी किस्म के नहीं होते या फिर फसल में कीड़ा लग जाता है तो पूरी फसल बर्बाद हो सकती है। बारिश पूरी नहीं होने पर भी फसल खराब हो सकती है और ऐसी स्थिति में किसान अपना उधार नहीं चुका पाते और कई बार जो है परिवार चलाने के लिए उन्हें और पैसा कर्ज के तौर पर लेना पड़ता है। जल्दी ही कर्ज जो है इतना बढ़ जाता है कि किसान कितना भी कमा ले वह उसे चुका नहीं पाता और ऐसी स्थिति में जो है कहते हैं किसान कर्ज तले दब गया। तो आपने अभी वाकया भी पढ़ा होगा, पढ़ते होंगे कि हर साल जो है किसान आत्महत्या कर लेते हैं, कर्ज से डूबे किसान ने आत्महत्या की, तो बहुत बुरी स्थिति होती है। तो देखिए पिछले कुछ सालों में यह किसान की विपदा का मुख्य कारण बन गया है और कई क्षेत्र में किसानों ने कर्ज के बोझ से दबकर आत्महत्या भी कर ली है। तो अब बात करेंगे रामलिंगम और करुथम्मा के बारे में। तो देखिए ज़मीन के अलावा रामलिंगम के परिवार के पास एक चावल की मिल है और बीज व कीटनाशक बेचने के लिए एक दुकान है। चावल की मिल में उन्होंने कुछ अपना पैसा लगाया और थोड़ा जो है सरकारी बैंक से कर्ज लिया। वे कलपट्टू और आसपास के गांवों से ही धान खरीदते हैं और मिल का चावल आसपास के शहरों के व्यापारियों को बेचा जाता है और इससे उनकी अच्छी खासी कमाई हो जाती है। तो देखिए अब बात करेंगे भारत के खेतिहर मजदूर और किसानों के बारे में। तो देखिए कलपट्टू गांव में तुलसी की तरह के खेतीहर मजदूर हैं और शेखर की तरह के छोटे किसान हैं और राम रामलिंगम जैसे बड़े किसान हैं। तो भारत में प्रत्येक पांच ग्रामीण परिवारों में से लगभग दो परिवार खेतीहर मजदूर के हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट कि भारत में जो प्रत्येक पांच ग्रामीण परिवारों में लगभग दो जो है खेतीहर मजदूर के हैं और ऐसे सभी परिवार अपनी कमाई के लिए दूसरे खेतों में जो है निर्भर रहते हैं और इनमें से जो है कई भूमिहीन भी हैं और कईयों के पास ज़मीन के छोटे छोटे टुकड़े हैं। तो शेखर जैसे छोटे किसानों को लें तो उनकी ज़रूरतों के हिसाब से खेत बहुत ही छोटे पड़ते हैं। भारत के 80 प्रतिशत किसानों की यही हालत है। तो भारत में केवल 20 प्रतिशत किसान रामलिंगम जैसे बड़े किसानों की श्रेणी में आते हैं। तो ये देखिए रामलिंगम की खेती जो है 20 एकड़ की ज़मीन एक हिस्से पर रोपी गई धान की फसल, तो तुलसी जैसे खेतीहर मजदूरों की कड़ी मेहनत का ये नतीजा है।
तो देखिए, ऐसे किसान गाँव की अधिकतर ज़मीन पर खेती करते हैं और उनकी उपज का बहुत बड़ा भाग बाजार में बेचा जाता है और कई बड़े किसानों ने अन्य काम धंधे भी शुरू कर दिए हैं, जैसे दुकान चलाना, सूद पर पैसा देना, छोटी-छोटी फैक्ट्रियाँ चलाना इत्यादि। हमने कलपट्टू में होने वाली खेती के बारे में पढ़ा। ग्रामीण क्षेत्रों में खेती के साथ साथ लोग जंगल की उपज और पशुओं आदि पर भी निर्भर रहते हैं। उदाहरण के लिए देखिए, मध्य भारत के कुछ गांवों की में जो है खेती और जंगल की उपज दोनों ही आजीविका के महत्वपूर्ण साधन हैं। महुआ बीनने, तेंदू के पत्ते इकट्ठा करने, शहद निकालने, इन्हें व्यापारियों को बेचने जैसे काम जो है अतिरिक्त आय के में मदद करते हैं। और इसी तरह सहकारी समिति को या पास के शहर में लोगों को दूध बेचना भी कई लोगों के लिए आजीविका का साधन है। तो देखिए, समुद्र तटीय इलाकों में हम देखते हैं कि पूरे के पूरे गांव मछली पकड़ने में लगे हुए हैं। आइए अरुणा और पारिवेलन के जीवन के बारे में पढ़कर मछली पकड़ने वाले एक परिवार के बारे में थोड़ा और जानें। और यह परिवार कलपट्टू के पास पुदुपेट नाम के गांव में रहता है। तो देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि देखिए, ये आपको सीढ़ी नुमा खेती दिख रही होगी, ठीक है। ये कहाँ होती है? नागालैंड में। तो आइए इसके बारे में थोड़ा देख लें। तो देखिए, नागालैंड में सीढ़ी नुमा खेती, यह एक गांव है जिसका नाम चीजामी है, ठीक है। और यह नागालैंड के फेक जिले में है और इस गांव में रहने वाले लोग चखेसंग समुदाय के हैं और वे सीढ़ी नुमा खेती करते हैं। तो यदि देखिए एग्जाम में पूछा जाएगा कि नागालैंड में सीढ़ी नुमा खेती कौन से समुदाय के लोग करते हैं, तो चखेसंग लोग करते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये है कि पहाड़, पहाड़ी की जो है ढलाऊ ज़मीन को छोटे-छोटे सपाट टुकड़ों में बांटा जाता है और उस ज़मीन को सीढ़ियों के रूप में बदल दिया जाता है और प्रत्येक सपाट टुकड़े के किनारों को ऊपर उठा देते हैं, जिससे पानी भरा रहता है और यह चावल की खेती के लिए सबसे अच्छा है। तो चीमा जी के लोगों को के पास जो है अपने अपने खेत हैं, लेकिन वे इकट्ठे होकर एक दूसरे के खेतों में भी काम करते हैं। वे छः से आठ लोगों का एक समूह बनाते हैं और इकट्ठे मिलकर पहाड़ में एक हिस्से पर घास पतवार जो है वो खरपतवार जिन्हें कहा जाता है साफ करते हैं। और जिस दिन का काम जो है ख़त्म हो जाता है तो सारा समूह इकट्ठे बैठकर खाना खाता है और ऐसा कई दिनों तक चलता रहता है जब तक काम खत्म ना हो जाए। बात कर रहे हैं अब समुद्री तटीय इलाके में रहने वाले अरुणा और पारिवेलन के बारे में। तो देखिए, पुदुपेट कलपट्टू से ज़्यादा दूर नहीं है। यहाँ लोग मछली पकड़कर अपनी आजीविका चलाते हैं और उनके घर जो है समुद्र के पास होते हैं और वहाँ चारों ओर जाल और कैटामेरन, कैटामेरन क्या होता है? मछुआरों की खास तरह की छोटी नाव होती है। ध्यान रखेंगे, कैटामेरन अगर आ गया एग्जाम में तो ये क्या होता है? मछुआरों की खास तरह की छोटी नाव होती है। तो देखिए, कैटामेरन और जो है पंक्तियाँ दिखाई देती हैं। और क्या है कि सुबह सात बजे समुद्र के किनारे बड़ी गहमा गहमी रहती है और इस समय सारे कैटामेरन मछलियाँ पकड़कर लौट आते हैं और मछली खरीदने और बेचने के लिए बहुत सारी औरतें इकट्ठी हो जाती हैं। मेरे पति परिवेलन, मेरा भाई और जीजा आज बड़ी देर से लौटे। मैं बहुत परेशान हो गई थी। ये हमारे कैटामेरन में इकट्ठे ही समुद्र में जाते हैं और उन्होंने बताया कि आज वे तूफान में फंस गए थे। आज जो मछलियाँ पकड़ी गईं उनमें से मैंने जो है परिवार के लिए कुछ मछलियाँ एक तरफ उठाकर रख दी, बाकी मैं नीलाम कर दूँगी। इस नीलामी से जो पैसा मुझे मिलता है वह चार भागों में बट जाता है। तीन हिस्से उन तीन लोगों में बट जाते हैं जो मछली पकड़ने जाते हैं, बाकी एक हिस्सा उसे मिलता है जिसकी नाव और जाल वगैरह होते हैं। चूँकि जाल, कैटामेरन और उसका इंजन हमारे हैं तो वह हिस्सा भी हमें ही मिल जाता है। हमने बैंक से उधार लेकर एक इंजन खरीदा है जो कैटामेरन में लगा हुआ है और इससे जो है ये लोग समुद्र में दूर तक जा पाते हैं और ज़्यादा मछलियाँ मिल जाती हैं। तो नीलामी में जो औरतें यहाँ मछलियाँ खरीदती हैं वे टोकरे भर भर कर पास के गाँवों में बेचने के लिए ले जाती हैं और कुछ व्यापारी भी हैं जो शहर की दुकानों के लिए मछलियाँ खरीदते हैं। तो ये देखिए किस प्रकार कैटामेरन के थ्रू लोग जो है वो मछली पकड़ रहे हैं। ये आप जाल भली भांति आपको दिख रहा होगा, है ना। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए मैं दोपहर बारह बजे ही नीलामी का काम निपटा पाती हूँ और शाम को मेरा पति और बाकी रिश्तेदार मिलकर जाल को सुलझाते हैं और उसकी मरम्मत करते हैं। कल सुबह सुबह दो बजे वे फिर समुद्र की तरफ जो है वो चल देंगे और हर साल मानसून के दौरान करीब चार महीने तक वे समुद्र में नहीं जा पाते। तो ये देखिए मछली बेचने का कार्य जो है महिलाएँ कर रही हैं, ठीक है, मछली खरीद रहे हैं लोग। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए क्योंकि मछलियों के प्रजनन में तो देखिए क्योंकि ये जो है मछलियों के प्रजनन का समय होता है तो इन महीनों में हम व्यापारी से उधार लेकर अपना गुजारा चलाते हैं और इस कारण बाद में हमें मजदूरी में उसी व्यापारी को मछली बेचनी होती है और हम जो है खुद खुली नीलामी नहीं कर पाते। वे खाली महीने काटना सबसे मुश्किल होता है। पिछले साल सुनामी के कारण हमारा बहुत नुकसान हो गया। तो देखिए शेखर और अरुणा दोनों के ही परिवारों को उधार क्यों लेना पड़ता था, आपको उनमें क्या समानताएँ और क्या अंतर दिखती है? तो देखिए शेखर और अरुणा को दोनों परिवारों को उधार लेना पड़ता है। क्यों? क्योंकि शेखर के पास दो एकड़ ज़मीन है और जिसमें से साठ बोरी धान मिलता है और इन साठ बोरी में से कुछ तो वो है अपना उधार चुकाता है और बाकी जो धान बचता है वो आठ महीने तक ही चल पाता है। इसीलिए अगली फसल की खाद और बीज के लिए उसे उधार लेना पड़ता है। नेक्स्ट ये है कि अरुणा का परिवार जो है समुद्री मछली पकड़कर अपनी आजीविका चलाते हैं, परंतु मानसून के दौरान करीब चार महीने तक वे समुद्र में मछली नहीं पकड़ने जा पाते और इसीलिए इन महीनों के लिए व्यापारी से उधार लेना पड़ता है। तो देखिए दोनों में समानताएं क्या हो गई।
पहली समानता ये हुई कि दोनों ही परिवार जो है परिश्रम करते हैं। दूसरी समानता ये हो गई कि दोनों ही व्यापारियों से उधार लेकर अपनी आवश्यकताएँ पूरी करते हैं और उन्हें बदले में धान या फिर मछली व्यापारी को सस्ती कीमत पर मछली बेचते हैं। इनमें अंतर क्या हुआ? देखिए, शेखर जो है वो छोटा किसान है, जबकि अरुणा का परिवार क्या है? एक मछुआरा है। दूसरा अंतर ये हुआ कि अरुणा का परिवार के पास जो है मछली पकड़ने के अलावा और कोई अन्य काम नहीं है, जबकि शेखर जो है खाली समय में चावल की मील में काम करता है और अपनी गाय का दूध बेचकर भी वो कुछ आय प्राप्त कर लेता है। नेक्स्ट है कि क्या आपने सुनामी के बारे में सुना है? यह क्या होता है? बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। और इससे जो है अरुणा जैसे परिवारों को क्या नुकसान हुआ होगा? तो देखिए, सुनामी जो होती है वो समुद्र में आने वाले भूकंप के कारण उठने वाली विनाशकारी लहरें हैं जो अत्यधिक ऊँची और तेज होती हैं। तो सुनामी के कारण अरुणा जैसे मछुआरों को जान माल का काफ़ी नुकसान होता है। उनके घर पूरी तरीके से बर्बाद हो जाते हैं और अपने परिवार के कुछ सदस्यों को उन्हें जो है वो खोना पड़ता है। तो देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों में आजीविका के साधन। तो ग्रामीण क्षेत्रों में लोग जो है अपनी आय विभिन्न तरीकों से कमाते हैं। कुछ खेती बाड़ी का काम करते हैं, कुछ अन्य काम करके अपनी आजीविका चलाते हैं। खेती में कई तरह के काम जो है वो शामिल हैं, जैसे खेत का, खेत तैयार करना, रोपाई, बुवाई, निराई, कटाई, ठीक है। फसल अच्छी हो तो इनके लिए हम प्रकृति पर निर्भर हैं और इस तरह जीवन ऋतुओं के इर्द गिर्द ही चलता है। बुवाई और कटाई के समय लोग काफ़ी व्यस्त रहते हैं और जो है दूसरे समय का काम जो है बोझ कम रहता है और देश के अलग-अलग क्षेत्रों में ग्रामीण लोग अलग-अलग तरह की फसलें उगाते हैं। फिर भी हम उनके जीवन की परिस्थितियों में और उनकी समस्याओं में काफ़ी समानताएं पाते हैं। लोग कैसे ज़िंदगी बसर करते हैं और कितना कमा पाते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि वे जिस ज़मीन को जोतते हैं वह कैसी है। कई लोग जो है उस ज़मीन पर मजदूरों के रूप में निर्भर हैं, है ना। और ज़्यादातर किसान अपनी ज़रूरतों को पूरा करने और बाज़ार में बेचने के लिए भी फसलें उगाते हैं। कुछ किसानों को अपनी फसल जो है उन व्यापारियों को बेचनी पड़ती है जिनसे वे पैसा उधार लेते हैं। गुजर बसर करने के लिए कई परिवारों को काम के खातिर उधार लेना पड़ता है या फिर तब लेना पड़ता है जब उनके पास कोई काम नहीं रहता। और ग्रामीण क्षेत्रों में जो है कुछ परिवार ऐसे भी होते हैं जो बड़ी-बड़ी ज़मीन, व्यापार और अन्य काम धंधों पर फल फूल रहे हैं। फिर भी ज़्यादातर छोटे किसान, खेतीहर मजदूरों और मछली पकड़ने वाले परिवारों और गाँव में हस्तशिल्प का काम करने वाले लोगों को पूरे साल रोजगार नहीं मिल पाता। तो देखिए कुछ क्वेश्चन है, इन्हें भी देख लेते हैं। आपने संभवतः इस बात पर ध्यान दिया होगा कि कलपट्टू गांव के लोग जो हैं खेती के अलावा और भी काम करते हैं, तो उनमें से पांच कामों की सूची बनाई। तो देखिए कलपट्टू गांव के लोग क्या करते हैं, टोकरी, बर्तन, घड़े, ईंट, बैलगाड़ी इत्यादि बनाते हैं। लोहार, नर्स, शिक्षक, धोबी, बुनकर, नाई, साइकिल ठीक करने इत्यादि का काम भी करते हैं। और क्या करते हैं, चाय, सब्जी, कपड़े, खाद एवं बीज की दुकानें भी रखते हैं। और कुछ लोग जो है वो शहर में जाकर मकान बनाने और लॉरी चलाने का काम भी करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कलपट्टू में विभिन्न तरह के लोग खेती पर निर्भर हैं, ठीक है, और उनकी सूची बनाइए और उनमें से सबसे गरीब कौन है और क्यों है। तो देखिए खेती पर निर्भर लोग, जैसे देखिए रामलिंगम जैसे बड़े किसान अपने खेतों पर स्वयं काम नहीं करते बल्कि खेतिहर मजदूरों को काम में लगाते हैं। शेखर जैसे छोटे किसान अपने खेत का काम स्वयं करते हैं और तुलसी जैसे भूमिहर जो है, खेतीहर जो है वो दूसरे के खेतों में काम करके अपना गुजारा बसर करते हैं। और इनमें से सबसे गरीब होते हैं भूमिहीन खेतीहर मजदूर। क्यों? क्योंकि उन्हें वर्ष के कुछ महीनों ही काम मिल पाता है, बाकी के समय वे खाली रहते हैं और इस कारण उन्हें अपनी आजीविका चलाने में दिक्कत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि कल्पना कीजिए कि आप एक मछली बेचने वाले परिवार के सदस्य हैं और आपका परिवार यह चर्चा कर रहा है कि इंजन के लिए बैंक से उधार लें कि न लें, आप क्या करेंगे? तो देखिए, मैं अगर मछली बेचने वाले परिवार के सदस्य होने के नाते यह सलाह दूँगी कि हमें बैंक से उधार लेकर इंजन खरीद लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि जब हमारे पास जो है कैटामेरन मतलब जो कि मछुआरे की, की खास तरह की इंजन की छोटी नाव होगी तो हम जो है समुद्र में दूर तक जो है तेज़ी से मछली पकड़ने जा सकेंगे, जिससे हमारी आमदनी बढ़ेगी और हमें मानसून के समय में चार महीने व्यापारी से उधार लेकर अपनी आजीविका चलानी नहीं पड़ेगी। जबकि बैंक के कर्ज जो है ब्याज की दरें व्यापारी के मुकाबले कम होती हैं, जिसे चुकाने में हमें दिक्कत नहीं होगी और हम जो है अपनी मछली ऊँची कीमत पर बाज़ार पे जो है वो बेच सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि तुलसी जैसे गरीब ग्रामीण मजदूरों के पास अक्सर अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य की सुविधाएँ और अन्य साधनों का अभाव होता है। और आपने इस किताब में पहली इकाई में जो है असमानता के बारे में पढ़ा। तुलसी और रामलिंगम के बीच अंतर एक तरह की असमानता ही है। तो क्या यह एक उचित स्थिति है? आपके विचार इसमें बताइए आप। तो देखिए, यह एक उचित स्थिति नहीं है। इस स्थिति को सुधारने के लिए बहुत प्रयास कर सकते हैं, जिनमें से मैं कुछ आपको बता सकती हूँ। तो देखिए, देख मान लीजिए पहला हम देखते हैं कि गरीब भूमिहीन मजदूरों के पास जो है वर्ष के जिन महीनों में काम नहीं होता तो सरकार उनके गाँव के आसपास जो है वैकल्पिक रोजगार उपलब्ध कराने की व्यवस्था कर सकती है। दूसरा ये कर सकते हैं कि इस तरह के लोगों को सरकार जो है आर्थिक सहायता देकर स्वरोजगार के अवसर जो है के लिए प्रोत्साहित कर सकती है। तीसरी चीज़ ये है कि सरकार जो है सस्ती दर पर बैंकों से ऋण उपलब्ध कराकर स्वरोजगार के लिए प्रोत्साहित कर सकती है। चौथी चीज़ ये है कि सरकार जो है इस तरह के लोगों को रोजगार प्रदान करने के लिए कुटीर उद्योग स्थापित कर सकती है। नेक्स्ट ये है कि आपके अनुसार जो है सरकार शेखर जैसे किसानों को कर से मुक्ति दिलाने में कैसे मदद कर सकती है? तो देखिए, शेखर जैसे छोटे किसान को फसल की बुआई के लिए खाद बीज खरीदने के लिए व्यापारी से उधार लेना पड़ता है और जिसके बदले में उन्हें फसल जो है सस्ते में व्यापारी को बेचनी होती है। और इस तरह किसान को दो तरह की से नुकसान होता है, एक तो वो ऊँची ब्याज दर पर कर्ज लेता है और दूसरा उसे अपनी फसल का उचित मूल्य भी नहीं मिल पाता। तो इसी कारण किसान जो है अधिक परिश्रम के बाद भी अपनी आजीविका अच्छी तरीके से नहीं चला पाता और व्यापारी के जाल में फंसता चला जाता है।
तो यदि सरकार जो है छोटे किसानों को बुआई के समय सस्ती दरों पे बीज, खाद उपलब्ध करा दे तो किसानों को व्यापारी के ऊँची ब्याज दर से उधार लेना नहीं पड़ेगा और ना ही कम कीमत पर व्यापारी को अपनी फ़सल बेचनी पड़ेगी और वह आसानी से अपनी आजीविका चला सकेगा। और इसके अलावा सरकार जो है किसान की फ़सल को उचित दर पर खरीदने की व्यवस्था भी कर दे तो किसान व्यापारी की लूट से भी बच जाएँगे, जिससे उन्हें अपनी फ़सल का उचित मूल्य मिलेगा और आमदनी भी उनकी बढ़ेगी। तो ये देखिए कंपैरिजन करना है कि देखिए खेती की हुई ज़मीन शेखर की कितनी और रामलिंगम की। तो देखिए शेखर के पास तो दो एकड़ ज़मीन थी, ठीक है, और इनके पास बीस एकड़ ज़मीन थी। यह है मजदूर की ज़रूरत। तो देखिए ये जो है ये स्वयं काम करते हैं और ये जो है मजदूर से काम करवाते हैं। नेक्स्ट है उधार की ज़रूरत। तो उधार की ज़रूरत किसको होती है? उधार की ज़रूरत शेखर को होगी, रामलिंगम को नहीं होगी। दूसरी बात यह है कि फ़सल का बिकना। तो देखिए फ़सल के व्यापारी से उधार चुकाने के बाद जो है शेष फ़सल के लिए रख लेता है शेखर। और ये क्या करते हैं, ये जो है फ़सल को कस्बों, गाँवों और आसपास के शहरों में बेच देते हैं। तो देखिए उनके द्वारा किया गया अन्य काम, शेखर क्या करता है, चावल की मिल में काम करता है और गाय का दूध बेचता है, जबकि रामलिंगम जो है वो चावल मिल तथा खाद व बीज की दुकान का मालिक है। तो यहीं समाप्त होता है यह वीडियो। आपने देखा कि ग्रामीण क्षेत्रों में लोग अपनी आजीविका कैसे चलाते हैं। केवल एक ही माध्यम नहीं है, लोगों को बहुत काम करना पड़ता है, बहुत स्ट्रगल करना पड़ता है। और मैं ये आपको बता सकती हूँ कि किसान जितनी मेहनत कोई नहीं कर सकता। किसान बहुत मेहनत करते हैं अपनी फ़सलों के लिए। फिर भी आ, हमारे देश में किसानों की स्थिति जो है बहुत दयनीय है और जो है सरकार जो है सरकार की नीतियाँ मुझे समझ में नहीं आती कि कैसी नीतियाँ ये बनाते हैं कि किसान जो है आज इतनी ज़्यादा संख्या में आत्महत्या कर रहे हैं, कर्ज में डूब रहे हैं, उनका परिवार जो है आगे नहीं बढ़ पा रहा है। तो मेरी समझ से ये है कि सरकार को ऐसे प्लान डेवलप करने चाहिए कि जो है ये भी अपनी आजीविका अच्छे तरीके से चला सकें। तो यही समाप्त होता है ये वीडियो। और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। मेरे वीडियोज़ को शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और press the bell icon button. Thank you very much.